Hi friends, welcome, I am Dheeraj and you watching DroidOne. तो गाइज आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी फाइल को इनक्रिप्टेड कैसे बना सकते हैं, उसमें पासवर्ड कैसे लगा सकते हैं, चाहे वो कोई भी फाइल हो, इमेज हो, वीडियो हो या फिर आपका कोई इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हो। इन सब फाइल को आप इनक्रिप्टेड बना सकते हैं, इनमें पासवर्ड लगा सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि इन सब सारी चीज़ों को आप अपने फ़ोन से कर सकते हैं। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे लोगों को उस वक्त टेंशन हो जाती है जब वो अपना फ़ोन किसी को देते हैं या फिर अपना फ़ोन कहीं पे भूल जाते हैं, तो उनके मन में एक टेंशन रहता है कि कहीं उनका कोई प्राइवेट वीडियो या इमेज या फिर इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट कोई देख ना ले, तो उस वक्त वो टेंशन में आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। इस वीडियो में मैं एक ऐसी पावरफुल इंक्रिप्शन यानी कि लॉक के बारे में बताऊंगा जिसे कि कोई डिक्रिप्ट नहीं कर सकता आसानी से। तो चलिए चलते हैं हम अपने फ़ोन स्क्रीन की तरफ और देखते हैं कि क्या करना है। सो गाइस सबसे पहले आपको इस वाली एप्लीकेशन को लोड करना है। इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप इसे वहां से जाके लोड करें एंड then फिर अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लें। और इंस्टॉल होने के बाद आपको सिंपली इसे ओपन करना है। तो ये रहा हमारा एप्लीकेशन, ये वाला, हाँ, तो इसको ओपन कर लेना है आपको। तो चलिए मैं यहाँ इसको ओपन करता हूँ और दिखाता हूँ कि क्या करना है आपको आगे। तो ओपन होने के बाद ये सिंपली एक परमिशन मांगेगा, आप इसको दे देना है, यहाँ पे ओके कर देना है। एंड then यहाँ पे जो मेन्यू आइकन है, थ्री डॉट का जो बटन है, यहाँ पे आपको प्रेस करना है एंड then आपको सेटिंग्स में आना है। तो यहाँ पे प्रेस करते हैं एंड सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे एड ऑन्स का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है एंड then यहाँ पे ऐड, ऐड पे क्लिक करना है एंड कुछ एड ऑन्स आपको इसमें ऐड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे ऊपर वाला अर्चीव, इसको ऐड करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डायरेक्टली प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा, वहाँ से आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए हम इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो इन सारे एप्लीकेशंस का साइज़ बहुत ही छोटा है, तो इंस्टॉल हो गया। बैक आना है आपको एंड then आपको यहाँ पे नीचे आना है, यहाँ पे पीडीएफ को इंस्टॉल करना है एंड एस एम बी टू इसको भी इंस्टॉल करना है। तो चलिए सबको एक एक करके इंस्टॉल कर लेते हैं हम। सारे का स्टेप वैसे ही फॉलो करना है आपको, क्लिक करना है उस पर and then play store open होगा, आपको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। तो आप देख सकते हैं ये भी छोटा सा है, ये भी इंस्टॉल हो गया। एंड इंस्टॉल होने के बाद आपको फिर से बैक आना है एंड यहाँ पे ये जो टैगर है, ये वाला टैगर, तो इसको भी आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो इस पर सिंपली क्लिक करें, सारे स्टेप वैसे ही हैं, आपके फ़ोन में फिर से प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा एंड then आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है इसको भी।
तो ये भी इंस्टॉल हो गया, आप देख सकते हैं। तो इन चारों एडन्स को ऐड करने के बाद आगे का स्टेप मैं बताता हूँ। उससे पहले आपको बता दूँ, काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, तो ये थर्ड पार्टी नहीं है, इसका पेड वर्जन ही सिर्फ प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, बाकी आपको एक्स डी ए से इसका फ्री वाला वर्जन मिल जाएगा। तो वही मैंने आपको दिया है, ये कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं है। तो इन चारों एडन्स को ऐड करने के बाद ही आप अपने किसी भी फाइल को इनक्रिप्टेड बना सकते हो, उसमें पासवर्ड लगा सकते हैं। तो ध्यान से देख लीजिए और सबको ऐड कर लीजिए। ऐड करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने तीन फाइल ली है, एक डॉक्यूमेंट है, एक इमेज है एंड एक वीडियो है। तो इन सबको मैं अभी इनक्रिप्ट करूँगा और उसे रॉन्ग पासवर्ड से डिक्रिप्ट करने की कोशिश भी करूँगा और देखते हैं कि ये कितना स्ट्रॉन्ग इनक्रिप्शन इसमें लगाता है। तो चलिए सबसे पहले मैं इस इमेज को, इमेज में पासवर्ड लगाता हूँ, इसको इनक्रिप्टेड बनाता हूँ। तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके रखना है एंड then यहाँ पे थ्री डॉट का जो मेन्यू वाला ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है एंड then आपको यहाँ पे दिख जाएगा इनक्रिप्ट। तो यहाँ पे आपको इनक्रिप्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे इनक्रिप्ट वाले बटन पे क्लिक किया एंड then यहाँ पे ऊपर में जो आपका शो हो रहा है उस पर आपको क्लिक करना है, ये जो रहा इस पर आपको क्लिक करना है। Then आपको पासवर्ड देना है यहाँ पे। तो यहाँ पे चलिए मैं एक पासवर्ड डाल देता हूँ यहाँ पे, जस्ट लाइक one two three four five six, यहाँ पे सिक्स से twelve character sorry thirty two character का आप यहाँ पे पासवर्ड डाल सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए मैं one two three four five six just example के लिए ले लेता हूँ एंड यहाँ पे एंटर करते हैं हम। दो, दो बार यहाँ पे आपको टाइप करना है अपना पासवर्ड एंड टाइप करने के बाद आपको ओके कर देना है। तो ये चलिए मेरा दोबारा पासवर्ड यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया एंड ओके करते हैं। आप देख सकते हैं ये इनक्रिप्टेड फाइल यहाँ पे एक बन गया। तो चलिए हमारा जो ओरिजिनल फाइल है उसको हम डिलीट कर देते हैं। तो डिलीट करने के लिए सिंपली आपको उस पर प्रेस करके रखना है, यहाँ पे ऊपर में आपको डिलीट वाला आइकन दिख जाएगा। तो मैंने ओरिजिनल फाइल को डिलीट कर दिया है। अब मैं इसको जब तक डिक्रिप्ट नहीं कर सकता तब तक इसको देख नहीं सकता। तो चलिए मैं यहाँ पे इमेज व्यूवर से इसको दिखा देता हूँ। यहाँ पे नहीं शो हो रहा है, कुछ भी शो, शो नहीं हो रहा है, पे ब्लैंक शो हो रहा है। और काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि इसके एक्सटेंशन में आगे ए ई एस जुड़ गया है, इसके कारण ये शो नहीं हो रहा है। तो मैं इसको भी हटा के आपको दिखा देता हूँ कि ये इमेज शो होता है कि नहीं। तो चलिए यहाँ पे इसको कट कर देते हैं एंड ओके कर देते हैं। तब यहाँ पे इमेज वाला फाइल जो हो गया, अब इसको ओपन करते हैं, फिर भी ये शो नहीं होगा। इसका इंक्रिप्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। जब तक इसका ओरिजिनल पासवर्ड इसमें डाल के इसको डिक्रिप्ट नहीं करेंगे तब तक ये शो नहीं होगा। तो चलिए हम इसके आगे ए ई एस जोड़ते हैं एंड इसको डिक्रिप्ट करते हैं। उससे पहले हम इन दोनों फाइल को भी इनक्रिप्टेड बना लेते हैं, इसमें पासवर्ड लगा लेते हैं एंड then try करते हैं रॉन्ग पासवर्ड से। तो सिंपली वही स्टेप्स आपको फॉलो करना है एंड इसमें भी इंक्रिप्शन लगा लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ, यहाँ पे री इंटर कर देता हूँ पासवर्ड एंड ओके कर देता हूँ।
तो यहाँ दोनों फाइल भी आप देख सकते हैं इनक्रिप्टेड यहाँ पे बन चुका है यहाँ पे। तो इन दोनों ओरिजिनल को मैं डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं वो जो ओरिजिनल फाइल था वो हमारा डिलीट हो चुका है एंड जो इनक्रिप्टेड फाइल है जिस पे पासवर्ड लगा हुआ है वही सिर्फ अभी हमारे पास रह गया है। तो चलिए मैं इस डॉक्यूमेंट एंड वीडियो के एक्सटेंशन के आगे से ए ई एस हटा के दिखा देता हूँ कि ये ओपन होता है कि नहीं। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे, ऐसा मेरे को पता है कि बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि एक्सटेंशन के आगे जो लग जा रहा है उससे ये ओपन नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हैं मैंने अभी डॉक्यूमेंट से एक्सटेंशन से आगे से इसका ए ई एस हटाया एंड ओपन किया, बट ये ओपन नहीं हुआ। अब ये वीडियो के आगे से हटा के देख लेते हैं, तो इससे भी हट गया। एंड इसको भी प्ले करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं ये भी प्ले नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो चलिए अब हम इन तीनों फाइल को रॉन्ग पासवर्ड से इनक्रिप्ट करके देखते हैं, देखते हैं ये कितना स्ट्रॉन्ग है इसमें इनक्रिप्शन, यानी कि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड लगा है, कितना सेफ है ये। तो एक एक करके हम इसको रॉन्ग पासवर्ड से डिक्रिप्ट यानी कि इसको ओपन करने की ट्राई करेंगे कि इसमें जो इनक्रिप्शन पासवर्ड लगा है वो कितना स्ट्रॉन्ग है, किस हद तक ये हमारे प्राइवेट मीडिया फाइल्स को या किसी भी फाइल्स को सेव रखता है। तो यहाँ पे चलिए मैं एक रॉन्ग सा पासवर्ड इसमें डालता हूँ एंड इसको इनक्रिप्ट सॉरी डिक्रिप्ट करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये डिक्रिप्ट तो हुआ, लेकिन इसका साइज जो है वो जीरो बी का है, यानी कि जीरो बाइट का है और ये ओपन भी नहीं होगा, कुछ भी शो नहीं होगा जब तक ये सही पासवर्ड से डिक्रिप्ट नहीं होगा। तो इसको डिलीट कर लेते हैं एंड इमेज को भी रॉन्ग पासवर्ड से इनक्रिप्ट करके सॉरी डिक्रिप्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको भी कर लेता हूँ एंड इसमें भी रॉन्ग पासवर्ड देता हूँ और फिर देखता हूँ ये शो होता है कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने रॉन्ग पासवर्ड डाला है, ये फाइल तो आ गया, बट इसमें आप देखेंगे कि ये ओपन होगा तो कुछ भी शो नहीं होगा, जैसा कि पहले था वैसा ही है, सेम का सेम। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना स्ट्रॉन्ग इसमें इंक्रिप्शन लगाता है। अब वीडियो को भी मैं दिखा देता हूँ, इसमें भी रॉन्ग पासवर्ड टाइप करके और देखते हैं ये डिक्रिप्ट होता है कि नहीं। तो यहाँ पे भी मैंने रॉन्ग पासवर्ड टाइप कर दिया एंड यहाँ पे देख सकते हैं ये भी जितने फाइल्स आ रहे हैं वो जीरो बी का हो जा रहा है रॉन्ग पासवर्ड डालने से, और कुछ भी शो नहीं हो रहा है, ब्लैंक्स हो रहा है जैसा पहले शो होता था। जब तक इसमें हम सही पासवर्ड नहीं डालेंगे ये नहीं ओपन होगा। सो गाइस, वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है तो जल्दी से मैं इन फाइल्स को डिक्रिप्ट करके दिखा देता हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लेना, ताकि जब भी मैं कोई नया ट्रिकी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए इसको डिक्रिप्ट कर लेते हैं।
तो इस बार हम सही पासवर्ड डालेंगे और इसको डिक्रिप्ट करेंगे। तो उस पर आपको क्लिक करके रखना है एंड then आपको मेन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मेन्यू में आने के बाद आपको डिक्रिप्ट मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है एंड then यहाँ पे क्लिक करना है एंड आपको यहाँ पे अपना सही पासवर्ड डालना है जो कि आपने डाला था इनक्रिप्ट करने के वक्त। तो यहाँ पे मैंने one two three four five six डाला था, यहाँ पे डाला मैंने। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये डिक्रिप्ट हो चुका है एंड ये इमेज शो भी हो रहा है। तो चलिए हम इन तीनों फाइल्स को एक एक करके डिक्रिप्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए अब हम वीडियो को डिक्रिप्ट कर लेते हैं। तो इस पर क्लिक करके रखना है एंड आपको डिक्रिप्ट वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करके आपको अपना सही पासवर्ड डालना है। सारे स्टेप वैसे ही फॉलो करने हैं। यहाँ पे मैंने पासवर्ड एंटर किया, ओके करना है एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे डिक्रिप्ट हो चुका है एंड यहाँ पे अब ये प्ले भी हो जाएगा। मैं यहाँ पे प्ले करके दिखाता हूँ आपको। आप देख सकते हैं ये वीडियो कितनी आसानी से डिक्रिप्ट होके चल रहा है। अब ये डॉक्यूमेंट रहा तो इसको भी हम डिक्रिप्ट कर लेते हैं। यहाँ पे पासवर्ड डाल लेते हैं हम अपना, तो one two three four five six and okay कर देते हैं एंड ये भी आप देख सकते हैं डिक्रिप्ट हो चुका है एंड ये भी अब शो हो रहा है। तो इस मेथड का यूज़ करके आप आसानी से अपने किसी भी फाइल को इनक्रिप्टेड बना सकते हैं। उसमें पासवर्ड लगा के आपको किसी को कहीं भेजना है तो आप भेज सकते हैं, कहीं भी शेयर करना है शेयर कर सकते हैं। आपको अपने फ़ोन में रखना है तो इस तरह का इनक्रिप्शन आप उसमें लगा दें, फिर आप एकदम निफ़िक्र होकर फ़ोन किसी को दे या ले तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका फ़ोन फाइल सॉरी फाइल एकदम सिक्योर रहेगा। सो गाइज़ फिर से वही बोलना चाहूँगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना यारो। और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।